आप सबसे निवेदेन करके आज रिकाड़कूं कावेदीबत शुबारम करने की कृपा करी संजीव जहां जी और वंदरा कुमारी जी भी हमारे पीछ हैं मैं दोनों विदायकों से निवेदेन करूँगी कृपे आप भी मच पर आएं दीप प्रजवल में सहब आगी हूँ राजेश गुपता जी मुझे बतायाएं कि वो भी इस कारेक्रों में हमारे साथ हैं सर्म आपसे पे निवेदेन करूँगी कृपे आप भी मच पर आएं आजादी की मशाल उससमें शहीदों ने जलाई थी आज इस दीप प्रजवरन के माध्यम से हमें एक और लौ जला रही हैं कि आने वाले वर्षों में नकारात्मक्ता को दूर करते हुए भारत के विकास की भारत की प्रगतिशीलता की ये लौ सदा सदा यूँखी चलती रहे प्राद जला यूँआ यूपकी जलो यूँटे ओच्टर सथाल ये का की विक दो बादीलता की यूँश्यम से चलती यूँचकी अपार झालती प्रूँचकी विकास भीज़ को तो में लूँ़ की लूँ़ मर गए मिट गए जो वतन पे सदा हसते हसते हो गए जो वतन पे जो वतन पे खिदा छोड़ा गर छोड़ा खर छोड़े सब कुछ ही दिया खान पे बस आखरी देश को वोगी दिया पास में कुछ भी नहीं पास में कुछ भी नहीं आखरी जोड़ा गर छोड़ा खर छोड़ा खर में कुछ दिया थोड़ है, छोड़ है, छोड़ सब कुछ ही लिया, ठोड़ है, ठोड़ है. जाओ, जाओ, जाओ यहांसे, जाओ, जाओ क्या तंबाशा देखने आए हो, जाओ, जाओ, पिले जाओ, नहीं लगता, घर से बाहर हिकलते हुए अरे यहाँ यू तिछिडा हुआ है यारो और यू तिछिडा हुआ है बस लडाई भी लडाई और यह लडाई तब तब चारी रहेगी जब तक समाज के यह कुछ ठेकेदार आम जंता पर अपने कफ़ा जबाई रखेंगे कफ़ा कफ़ा समझते हो ना जो जो हंग्रेजों ने हमारे देश पर किया था कफ़ा कर हमें गुलाम बना रखा था हंग्रेज चले गए अब हम खुश हो गए कि अब हम आजाद है अब हम आजाद हैं इस आजाद भारफ में मैं ठकने के बाद भी चलने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन लेकिन कभी कभी रातों में उनका हस्ता मुझकुराता चहरा मेरे सामने आ जाता है तो उनसे पूछने की इच्छा जाई रख्ये की सजार कि यही था वो आजाद हिंदुस्तार जिसका तसफुर तुम तीरों ने किया था अपदे प्राड देकर माँ पाड को जूर करने ये सभी चल दिये एक हो सारे जहां तो इंकलाब के हैं दिया रिल गई चाहती जिसका पनी के सलाणा मिल गई चाहती जिप ओर वोड़न पर चल दिये वोड़न पर चल दिये हो गए अम हो जुदा चोड़ा दर, छोड़ा दर, छोड़ सब कुछ ही दिया, चोड़ा दर, बंदे मातरम चोड़ा दर, छोड़ सब कुछ ही दिया, चोड़ा दर, चोड़ सब कुछ ही दिया, चोड़ा दर, बंदे मातरम किया कि तुझे शर्मिंदा होना पड़े, मेरा पुतर तो कोई गलत कामकार ही नहीं सकता, पता नहीं क्यों इर्रा पेर उठा बैठर, पाया जी मैने आपसे इसलिए का था कि द्वेपे को साथ मत लाने, आप भी रोईगी ते मैंनू भी रुआएगा, चोड़ा मेरी माँ, आ आपके बड़े कीम्ती है, अपता, जो इन बुल्सियों ने हमने पास कैनकरके रखी है, भ flatter प्ल्सियों के दोक्य की बाद ली, इसी बड़े कीम्ती है, इसी बड़े दोक्ये बाद, उसे अकेले में ले जाकर कहते हैं कि दत सरकारी गवा बनी है और तोर इसके चूटे माफी नामे पर चूटे तस्तगत भी दिखा दी हाँ बेबे मुझे में ले जाकर कहा कि भगत मेरे खिलाफ गवाई देने को तयार हो गया है इने लगता है कि हम कुछ जानते नहीं समझते नहीं मैंने भी कह दिया ये एक बार को मैं एमान सकता हूँ कि सूरज पूरब के बजाए पश्चित से निकलाया है बत मेरा वी भगत धोके बास हो ही नहीं सकता धोके बास कोई फिरंगी है बेबे भगत खुद इन से मिलो ये है हमारे वकील आसाफ अली साहब जय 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 भगत जी आप इस वकालत नामे पर दस्तकत कर दें भी रुके आसाफ अली साहब जल्दी किस बात की देर ना कर पुतर कुछ ही समय में केश शुरू होना है भाया जी हमने इस कचहरी में अपना मुकदमा नहीं लड़े करना है कितिनी भी तैहारी कर लो पर इन फिरंगियों की अधालत में इंसाफ कहा मिलता है लो सुन लो मेरी बेबे ने किया से आणो वाली बात भगत जी, फिर भी हमारा फ़र्ज है कि आप डिफेंस का पूरा बंदो बस्त करें। माफ करना असरफ अली साथ, मगर हम ये केस लड़ना ही नहीं चाहते। पाया जी आप क्यूं बेकार में खजल खवार हो रहें। क्यों इन कचेरियों में अपना पैसा बर्बाद कर रहें। तिमाग खराब होगे है तेरा। क्यों उन्हों नहीं हम केस। और सारे कुंबेनू पेडियां लगवाएगा। तुटे सगारों ने चेल पी जाएगा। तुझ नहीं जानदा इन पुलिस वालोंने। तुटे साथ मैंने इन सब से केस डिस्कस किया। और सभी लोग हमारी मदद करने को तयाद है। देखिए असेबली में बम हमने जिस स्कीम के तहत गिराये थे वो आप लोगों की समझ से पड़े है। यह हम नौजवानों के विचार हैं। जो आपकी समझ में नहीं आएंगे। अगर जी मार लिया कि यह स्कीम हमारे समझ में नहीं आएगे। मगर मैं इतना जरूर समझता हूँ कि यह जंग सिर्फ आप अकेले की नहीं रहिया। यह पूरी हिंदुस्तान के जंग आजादी का हिस्सा बन चुकी है। अब अग्रेजों के आगे हदियात क्यों फैके। पूरी टककर देंगे उन्हें। हम कानूनी जंग लड़ेंगे। और तुम नौ जवानों की कोई भी स्कीम हो। तुझे और दत को छुरवाने की हड़ हीले कुछिस करेंगे हम। और मैं तो इस मार्ट का गवा हूँ। मैं खुद गैलरी के अंदर था जब तुमने टेरी और जांसन को कहा की। गवराव नहीं। हम अपने जुर्म का एक बाल जरूर करेंगे। आजाओ गिरफ़तार कर लो। और एक परच्छा। तो तुमने असेम्बली में बिखे रहा था मैंने वो भी अपने पास रख लिया। और हाँ पुत्तर हिंदुस्तान टेम्स को दुमाइंदा बड़ा चालाक निकला। पर जब तक सरकार उस परचे पर छपने परपावन्दी लगवा थी तक तक शाम का स्पेशल एडिशन समसर भाहार आ गया था, घर-घर बहुत गया था। हर गली, हर महले में लोग एक दूसरे को पढ़कर सुनाने लग रहे थे। यह तो बहुत बढ़िया हुआ। हमारी सोची, समझी, स्कीम के तहत हुए। मगर पाया जी, आप जानते हैं कि अंग्रेजी सरकार ने सिर्फ इनसाफ का ड्रामा खेल है। हमें फासी पर चड़ाने का फैसला तो सरकार पहले ही कर चुकी है। फासी? मेरा पुत्तर? योही देने के फासी? मगर जी, इस जुन के लिए आपको फासी बिल्कुल नहीं हो सकती। क्योंकि कानून इसकी बिल्कुल इजाज़त नहीं देगा। यही तो परिशानी है आसफ अली साब। आप इन पूंजी वादियों के कानून की जड़ नहीं जानते। यह कानून गड़े जाते हैं ताकि किसानों को, मजदूरों को घुलाम बनाए रखा जा सके। मजलूमों को एक्स्प्लॉइट किया जा सके। और इसी पूंजी वाद के खिलाफ हमारी जंग है। पूर ना कर पुतर, बंदे को अपने बचाप का पूरा बंदबस्त करना चाहिए। हाँ पुतर, जान है तो जहान है। अब यह कानूनी जंग हम डट कर लड़ेंगे। ताकि तुम दोनों जेल से बाहर आकर हमारी जंगे आसादी में अधिक योगदान दे सको। अधिक साथ कुछ के लिए। अब दस्तकत कर दीजी। नहीं पाया जी देखिए आप मेरी बात समझने की कोशिश कीजी। हम आपकी पेडी से अलग सोच रखते। इसका मतलब यह बिलकुल नहीं है कि मैं आपकी या चाचा जी की कुर्बानियों की कत्र नहीं करता। नहीं। मगर आप चाचा जी लाला लाश्पत राय जी कुछ भूडे नेताओं के जहांसे में फस गए। इन बूडे नेताओं ने बहादुरों को मजब की अफीम खिराकर नाकारा बना चोड़ा है। इंसा की धूनी देकर सुला दिया है। आप खुद बताइए बिना लड़े कैसे कोई जंग जीती जा सकती है। तो तुम्हारे जैसे ही इन कलाबियों ने लाला जी की मौत का बदला क्यों लिया। आया जी, हमारे और लाला जी के बीच में जगड़ा था, मुद्भेड थी। लेकिन वो बाप गैते का रिष्टत, हमारे घर का मामला है। हमारे घर के मामले में कोई भारवाल आकर हमारे बाप का खतल करते। इतने कमजोर तो नहीं है। जैसी कमलो जैसी बाते कर रहे हो दो नू। अब पुत्ता छोड़ ये सा बाते दस्तकत कर। परिवार की गिरफतारी रोखने का यतन तो करने दे वापीन साहब को। है शहीद मुलक मिलत है तेरे ओपर निसार अब तेरी हिम्मत का चरचार खेर की महफिल में है सर प्रोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर की तमना अब जोरी हिम्मत अजूत येस माय लॉड मैं खुद गैलरी के अंदर था और मिस्टर टेरी दोनों बंभटने के दस मिनट बाद दाफिल हुए थे तब तक नीचे का हॉल खाली हो चुका था तब कहीं जाकर भगत सिंग ने चत की दरफ दो गोलिया चलाई और ये दोनों कई देर तक नारे लगाते रहें सामराज मुर्दाबाद इंकलाब सिंदाबाद ओडर ओडर तब कहीं जाकर डरते डरते मिस्टर टेरी अंदर दाफिल हुए तैरी खौफ से काप रहा था अजे इनके निक्कर के लिए हो गई थी हो तो हमने हाथ उबर उठाकर इसे और जॉनसंग को तसली दी कि गवराओ नहीं हम अपने जुर्म का इकबाल ज़रूर करेंगे हम खुद पूरी दुनिया को बताएंगे कि बं हमने फैके थी माई लॉड मिस्टर टैरी जैसे जूटे अफ्सरों की गवाही पर शरीफ इंसान पो कोई सजा नहीं होनी चाहिए सर सर हम कसम घाता हमने कोट को सब सच बताया आप चलो चल रामे बाच कि जब हम अपने आप ही सारा सच बता रहे हैं खुदी कि रफतार हो गए तो तुन्हें जूट बोलने की क्या गडूरत है यस माई लॉड मिस्टर टैरी की पूरी गवाई जूट का पुलिंदा है अलिश्ते ये तक रज कर देनी चाहिए थैंक यू मिस्टर टैरी राद सबस्केट ये नहीं थैंक रोड कर गीज्यू बोलने कि जोट के का पाम गूरत क्या आपकी ड्यूटी गैलरी में लगी थी मिस्टर जॉंसी यस सर गैलरी विजिटर्स से बरी हुई थी सर सारे के सारे लोग वहाँ पर आई हुए थे कॉंट्रोर्शल बिल असेंबली के सामने था इंदुस्तानी मेंबर्स की मजॉर्टी पेले ही बिल्को रिजेक्ट कर चुकी थी मगर फिर भी वाल्स रॉइ अपनी स्पेशल पावर्स का इस्तिमाल करके बिल्को अमल में लाना चाहते थे उच्च्छराब हो सकताथा सर तो मैं रवी समझा के मैं खुट अब रहता हुट अच्छा तो मिस्टर जॉट्वार्स इसका मतब आप अक्सर अपनी डुटी गैलरी में लगा थे नो, नो, नो no, that was a special day अक्शुली, Sir John Simon's special visiting box में बैचे हुए थे क्योंकि साइमन कमिशन के खिलाब फुरे हिंदुस्तान में रिवोल्ट हो रहा था और इंकलाबियों ने बॉंब्स किराने की कोशिशे की थी तो मैंने अपने ड्यूटी वही लगाना पहतर समझा स्था अच्छा, तो तेरी भी तेरे साथ ही रा होगा वाहना नो, I mean, yes, yes, my lord, और तुम दोनो हमारे पास खाने थे, yes तो तब आपने ने रोका क्यो नहीं, Mr. Johnson? या, बम गिराने से पहले क्यो नहीं पकड़ों my lord, पहला बम इतना सरन था कि मैं कुछ समझ नहीं पाया ब्रेक्टम हॉल में बुरा दुआ हो गया था स्था दूसरा बम गिराते हुए मैंन को देख नहीं सका वगर जैसे ही दुआ हजा, मैंने बागत सिंग के हाथों से लोड़िट पिस्टल को चील लिया, जो की दो शोट्स के बाद जाम हो गई थी, sir मैंने तुझे अपने आप पकड़ाया था, सिर्फ दो गोलियां चत्की और दागने के बाद अच्छा चल ठीक, एक बाल बता, हमारी और आते वक्त तेरी टांगे नहीं कापी थी जो, नो ने जोल, sir मैंने मुल्जिम बी के दक को पीचे से पकड़ लिया था मैंने सॉजिन चेरी ने बागज सिंको, तो क्या तुम बं गिरते वक्त, या पिच्चल चलते वक्त, मुल्जिमों के साथ गैलरी के अंदर थे? Yes, sir, मैंने अपनी आखों से देखा मुल्जिम को जुर्म करते हुए So, Mr. Johnson, क्या मुल्जिमों ने हिच्च मैजिशिस गवर्मेंट के खिला, जंग छेडने का अलाम किया? Yes, sir, इनोने दाउन वेद यूनियन जैक, और देख टू बिडिश कोलोनियलिजम के नावे लगा Yes, sir, इन पेपर्स की बहुचार हुई मैंने अपनी आखों से देखा, sir My Lord, मैं खुद केहरी के अंदर था, और Mr. Johnson, Terry के भी बात दाखिल हुए थे पहला बंफटने के कुछ पाच मिनिट बात Johnson, भूल गया तू, डर के मारे तेरी टांगे और बाहें चूले चूल रही थी हम अदालत को सारा सच बता रहे हैं, तुम लोग क्यों जूटके पाड़ खड़े कर रहे हो Thank you, Mr. Johnson, अब आप जा से को My Lord, Mr. Johnson, पी Terry की तरह एक सरकारी मुलाजिम इनका सचाई से कोई लेना देना नहीं, इंसाफ और इंसानियत से दूर दूर तक टपवई रिस्ता नहीं मिनी कोट से ये दरख्वास है कि सारे सरकारी का गवाहों की शहारत पूरी की पूरी रद की जाए मुल्जम सफाई पेश करें, पहले बगत से जनाब मैने और धत रहें कठे स्केटमेंट तैयार की है हम दोनों कठे हर सवाल का जवाब देंगे, इजाज़त है मुल्शी जी, पॉपिया दीजी असर साहब, कुछ नकले समाचार पत्रों के लिए भी निकलवाई थी मुल्शाबने से मना किया जाए, बयान पेश हो चुके है, आप यह भी बाटी जा चुकी है, जाचाब स्टेटमेंट के अंदर खतरनाक वाक्य हो सकते है, माई लॉड, जिमसे मुल के मिशान्ती भंग हो सकती है लिखेत बयान कोट में दर्ज हो चुके है, पब्लिक प्रोशीक्यूटर सवाल पूछिए, यस माई लॉड बुजरिम भगज सिंग और बीके दर्द, क्या तुम दोनों ने असेंबली के अंदर बंप ले गे? जरूर, एक भगज सिंग में एक मैंने क्या तुम दोनों लोड़िट पिस्टल लेकर हॉल के अंदर गए? जी जरूर, गोलियां चलाई, सिर्फ दो किसी विशेश ब्यक्ति को निशारा बनाया? नहीं, गोलियां चट्की और दागी थी क्यों? जरूर, हम मनुष्य जीवन को पवितर समझते हैं खामखा किसी का खूर नहीं बहाना चाहते हैं तो अगर तुम दोनों पिस्टल छुपाकर अंदर ले गए थे तो इंटेंशन तो जरूर किसी का कट्ल करने की होगी? बिलकुल नहीं जरूर, हम किसी एक व्यक्ति से नफरत नहीं करते कि हमारा देश छोड़ कर चले जाएं यह इंकलाब का तूफान है बहुत उपर लेकर टूबेगा इंकलाब से मचलब क्या है तुमारा बरतमान सामाजिक और राजनीतिक ठाचे में जड़ से परिवर्तन डिक्टेटर्शिप ऑफ दे प्रॉलेटरियेट डिक्टेटर्शिप यानि तुम लोग डिमॉक्रिसी के दुश्मन हो नहीं जनाब आप शोशक वर्किये रखती हैं जन्ता की डिक्टेटर्शिप कार्थ आप नहीं समझते किसान अना जुगाता है लेकिन उसकी अपने बच्चे दाने-दाने को तरसते हैं क्यों राजमिस्तरी, बढ़ाई, लोहार ये लोग अमीरों के महल खड़े करते हैं अगर खुद जुगी जोपड़ियों में बसते हैं क्यों इस समाज की पूरी की पूरी बनावट बदलने की जरूरत है यही है हमारा इंकलाब कि कोई मनुष्य दूसरे मनुष्य का शोशन ना करे एक मुल्क, दूसरे मुल्क का खून ना चूसे सब परावरी से रहें, प्यार से बसे, अमन अमान से बसे तुम्हारा वहतर दुनिया का भौप बुरा नहीं लेकिन क्या इस उडोपिया के लिए बंचलाने जरूरी है इनोसेंट लोगों की जाने लेना लाजमी है जनाब हम अमन पसंद करांती कारी है मनुष्यों के जीवन को हम बहुत पवित्र समझते खूब, बहुत खूब पूरी असेंबली को एक ही जटके से खत्व कर लेगी साधिश जरूर इंसानी जिंदीगों पवित्र समझती माइलोड, लाहौर के ट्रिप्यून ने सही लिखा है कि इतने खातक बं गिराने वाले जरूर कोई पागल है ट्रिप्यून ने गलत लिखा है हम कोई पागल नहीं है अच्छा ठीक है जनाब मान लिया हम पागल है तो एक काम कीजे हमें पागल खाने में बंद कर दीजे इसका चेरी में क्यों खशीट रहे है जनाब हमने सोल समझ कर बं बनाए उसमें पोटाशियम और पिकरेट बरते ताकि सिर्फ उची आवाज और धुआ और अगर हमें सच में किसी की जान लेनी होती तो उसमें लोहे के चर्रे और गंधक मिलादे इनके बयानों का ये हिस्सा खारिज किया जाए और ब्रेस को ये वाक्य चापने से मना किया जाए वरना देश के सभी नौजवान बंग बनाने का फॉर्मुला सीखकर जगा जगा बंग छोड़ने शुरू कर देंगे ये फॉर्मुला रिकॉर्ट से खारिज किया जाए और अकबारों में भी शाया ना हो जनाब हमने सोच समझ कर जाच करके खाली जगा पर बंग ठेके थे सिर्फ दो से तीन लोगों को मामूली रगड लगे सिर्फ दो फुट दूर खड़े शूस्टर को भी खरो चाहिए और अगर हम असल में किसी की जान लेना चाहते तो देश के जान इविश्मन जॉन साइमन्स की लेते लाला लाजपत राइजी के कातिल को मानना जरूर हमारी पहली कोशिश हो लेकिन हमारा केवल एक मात्रू देश से था शितावनी ने हमारे बुजर्ग मोदिला लहरूजी, पटेल सहाब, जिन्ना सहाब सब सदन के अंदर थे हम उनकी जानों को खतर में क्यो डालते तुम्हारी इंटेंशन कुछ भी हो लेकिन वॉयलेंस का इस्तिमाल जायस नहीं एक सब भे देश में हिंतार नहीं होनी चाहिए बेक टुटिफा माई लॉड नेक कारे के लिए शक्ती का प्रयोग नेक होता थे गुरु गोबिन सिंग ने, शिवा जी ने आजादी लाने के लिए ताकत का इस्तमाल किया थे अमाल पाशा, रजा खान वाशिंग्टरन और गेरी बार्ली ये सब ताकत का इस्तमाल करके इंकलाब लाये थे ताकत के बरतने को इरादे से देखिए आटे में संखिया मिलाना बुरा नहीं बशर्ते इरादा चूहे मारने का हो नतीजे से जाचिए नतीजे सही हो तो ताकत का बरतना जायद CCR दास में अपने कुट र西 हे सही लिखा था कि सोय हुए फिरंगी को जघाने के वास्ते बमों की ज़रूरत है पहरों के कान खोलने के लिए धमाकों की ज़रूरत है इकलाब हर कौम का वुन्यादी हक है सवतन तता हर व्यक्ति का नाच्छी ने जाने वाला अधिकार And hereby, we rest our case तो मुल्जिमों के एकबालिया बयानों से ये जाहिर है कि ये दोनों अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ जंग छेड़े हुए ये इस समाज के और इस मुल्क के दुश्मन है खतरनाग कातिल है तो IPC की दफ़ा 307 के तहट और Explosives Act के आर्टिकल 3 के तहट मुल्जिम बगत सिंग और वी के दद को उम्र कैंद बामुशक्कत दी जाती देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है बाजुए कातिल में है इंकराब सिनावाद फासि होनी चाहिए जी बारिजद बरी करना चाहिए था नेवर माइन आए आसफ अली साहब हाई कोट अभी बागी है महाँ जरूर फासि दिलवाऊंगा फासि पठाके छोड़ने के लिए दोलों को सूली पर चढ़ा कर इदम लूँगा असेंबली बं केस के लिए उन वीरों को उम्रकैद की सजा भी उन शहजादों के होसलों को डिगा नहीं सकती थी सांडर्स केस का फैसला अना भी बाकी था सांडर्स जिसके कतल की यूजना बहुत पहले से तैयार हो चुकी थी भगवान दास और विजय उसके आने का टाइम बताएंगे उसकी शकल कौन जानता है जैको पाल वो मोटर साइकल से आता था ये वी कॉलेज के सामने मैं देखते ही इशारा करूंगा फिस्तॉल किसके पास है राच गुरू के पास त्यान द्यूलू ये और गोली बेर बगत चलाएंगे अगर गोली चलाने के बाद किसी ने भी हमारा पीछाट किया तो उसे पंडीची देख लेंगे पंडीची कहा है पंडीची जै को पाले गलत इशारे कर दिया पंडीची स्कॉर्ट के बुझा इस सांडर्स वारा गया यम्राज और यम्दूत में जारा फैर्ट नहीं होता सुक्देफ लाठिया भी तो इस सांडर्स नहीं पर साइए थी दवाहों के सब बयानात सुनने के बाद और सब दलीलों के मद्धे नजर यह अदालत इस नतीजे पर पहुची है कि मुल्जिम भगत सिंग सुकदेव और राजगुरू ने अपनी सोची समझी साजिस के तहत इंस्पेक्टर सांडर्स का गतल किया लिहाजा यह अदालत IPC की दफ़ा 120B के तहत तीनों मुल्जिमों को सजाय मौत का हुकुम देती है और तारीक 24 मार्च 1931 मुकर्र करती है To be hand till death बतन की आब रूप का पास देखें कौन करता है सुना है आज मक्तल में हमारा इंतिहा हो बतन की आब रूप का आज देखें कौन करता है सुना है आज मक्तल में हमारा इंतिहा होगा इलाही वो भी दिन होगा जब अपना राज देखेंगे जब अपनी ही जमी होगे और अपना आसमा होगा बतन की आब रूप का आस देखें कौन करता है बतन की आब रूप का आस देखें कौन करता है बतन की आब रूप का आस देखें कौन करता है दिन तो तैब हुआ था 24 मार्च 1931 पर जेल के बाहर इन कलावियों के इतने बड़े हुजूम को देखकर बरतारिया सरकार की जड़े हिलने लगी है इसलिए चुप चाप आज एक दिन पहले ही हासी दे जा रही है शाया दिन शहजादों के नसीब में इंतिजार लंबा न था ऐसा लग रहा है मानों वक्त भी वक्त से पहले आना चाह रहा है पुतर अरे बाबा जी आईए बागत पुकुम हुआ है तुम मिंतजार तुम स्नान कर लो गुलावा आई गया बाबा जी आज एक दिन पहले है बागत चाचा लेनन की जिंदगी का आखरी अध्या बचाए डॉक्तर, मेजिस्ट्रेट, जेलर, जलाद वो सब भी पहुँच गए है तो इंकलावियों की मुलाकात तो पूरी होने दो चाचा एक इंकलावी को दूसरे इंकलावी कहानी बढ़ लेन दो हो लेने दो इंकलावी दोस्तों की मुलाकात सिर्फ दो मिनट जी चाचा पापाजी, आपने छे महीने मेरा माता-पिता की तरह ध्यान रख मैं आपका तही दिल से शुक्रिया दा करें ना पुतर ना शुक्र गुजार तो हम है तेरे शूर वीर की सेवा करने का मौका इस तुछ प्राणी को प्राफ दुआ पुतर और तुमारे परिश्रमों के कारण ही तो हम आजाद हिंदुस्तान का चट्ता सुरेद देखने के पुतर पुतर जकीन मानी हमारी पासी के बाद हिंदुस्तान बहुत जल्दे आजाद मुल्क हो गए पुतर उसे देखने के लिए तुम लोग या मौजूद नहीं होगे पुतर तुम लोग या मौजूद नहीं होगे हम मौजूद नहीं होंगे तो क्या आपकी और करोड़ों इंदुस्तानियों की आखों से हम इंदुस्तान की आजादी का उपता सूरज देख ले मत रखे आपको आजादी मुबारक हो बाबाजी अपने हाथों अपने लभू से सीचा धरती का सीना काली भी कुछ करे ना पाए संग मौत के सीखा जीना चले दिवाने परवाने आजादी के मस्ताने दिलग लभू का माते पे आजादी के दाके दराने दिलग लभू का माते पे आजादी के दाके दराने मेरा रंग दे बरसंती चोला रंग दे मेरा रंग दे वर संती चोला रंग दे मेरा रंग दे मेरा रंग दे वर संती चोला रंग दे वो मेदा रम शनी जो अला रम वो मेरा रम क्रिजिआ के खोला रम मेरा रम जैक्षा साहितने कला परिशद की ओर से परिकल्पना काल्च्रोल सोसाइटी के कलाकारों ने यहां पर भगत सिंह के जीवन पर आधारी गिये संगीत में नाटे प्रस्तुती आप सब के सम्मुख पेश की आधि दौड़नी के साथ आप लोगों ने हमारे कलाकारों का धनिवाद किया तुभ Extremadura अ वने दिया बहुत बहुत धनिवाद आप सभी का हम सभी कलाकारों का बहुत बहुत धनिवाद करते हैं इस प्रस्तुती के लिए और कैषिंक को आगे बढ़ाते हुए